Hello everyone. Today we are going to understand the basic concept of mutual funds. दोस्तों, आपने सुना भी होगा कि mutual funds क्या होता है, mutual fund में इन्वेस्ट करना कितना ज़रूरी होता है। आज के टाइम दोस्तों शेयर बाज़ार की बात करें तो mutual fund एक इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी प्ले करता है जो कि आपकी पर्सनल वेल्थ क्रिएशन का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। mutual fund दोस्तों, जैसा कि नाम है, mutual fund एक कर कलेक्शन होता है, एक पूल ऑफ फंड होता है जो कि एक आम आदमी के हित के लिए बनाया गया है। अगर mutual fund की बात करें तो mutual fund objective based investment करता है। मतलब क्या हो गया, जैसे मैं इन्वेस्टर हूँ, आप इन्वेस्टर हैं, या आपके घर में कोई और इन्वेस्टर है, आपके कोई रिलेटिव इन्वेस्टर हैं, और हमारे पास लिमिटेड मनी है, क्योंकि हम लोग अगर लिमिटेड मनी इन्वेस्ट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपीज़ और फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ, तो क्या मैं उससे रिलायंस का एक शेयर खरीद सकता हूँ? आंसर इज़ नो, क्योंकि as per Indian government we और as per SEBI rule we have to buy minimum one stock. तो जो mutual fund होता है उसमें हम, आप और हमारे जैसे सारे लोग अगर हम लोग इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं तो ये कॉर्पस एक जगह पहले जमा किया जाता है और इस जमा किए गए कॉर्पस से फिर एक ऑब्जेक्टिव होती है उस फंड का, जिसको हम लोग बोलते हैं कि उस फंड का जो ऑब्जेक्टिव होता है उसी ऑब्जेक्टिव के हिसाब से पैसे को उसमें लगाया जाता है। मतलब mutual funds भी बहुत टाइप के होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर फंड शेयर बाज़ार में ही लगे। कई सारे mutual fund गोल्ड बेस्ड होते हैं investment, कई सारे सिल्वर बेस्ड, कई सारे रियल एस्टेट बेस्ड, कई सारे डेट फंड्स होते हैं, कई सारे गिल्ट्स फंड होते हैं, कई सारे मिक्सचर होते हैं डेट और इक्विटी का। तो ऑब्जेक्टिव जैसी होती है, रिस्क रिवॉर्ड दोस्तों जैसा होता है वैसा ही investment करते हैं mutual fund में। तो mutual fund भारत की तरक्की का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है आने वाले टाइम पे। आज अगर mutual fund की बात करें तो India में थर्टी प्लस कंपनीज़ हैं जो एसेट मैनेजमेंट बिजनेस में हैं, जिनमें सबसे बड़ी कंपनी का नाम है State Bank of India, SBI mutual fund limited. Bombay based company है और इसके पास साढ़े छः लाख करोड़ के एयूएम है। मतलब टोटल जो इसके अंदर वेल्थ जो मैनेज कर रही है ये mutual fund कंपनी वो है 6.5 लाख, जो कि कहीं ना कहीं नंबर वन है ये पूरे India में। सेकंड पे है आईसीआईसीआई mutual fund, जिनका अभी टोटल कॉर्पस साढ़े चार लाख करोड़ के आसपास है। थर्ड पे है एचडीएफसी mutual fund और उसके बाद ये जो सीरीज़ है कंटिन्यू होती चली जाएगी। तो हमारे पास टॉप प्रीमियम फाइनेंशियल कंपनीज़ हैं जो कि एसेट मैनेजमेंट कंपनी को बना के म्यूचुअल फंड्स की स्कीम्स लॉन्च करके पब्लिक से पैसा उठा रही हैं। और ये जो पैसा है दोस्तों, कहीं ना कहीं डायरेक्टली अथवा इनडायरेक्टली शेयर बाज़ार में ही लग रहा है। एक इंटरेस्टिंग डेटा दोस्तों मेरे पास है जिसको मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। शेयर मार्केट में भी जो सबसे बड़े इन्वेस्टर्स हैं या जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टर हैं, मेजोरिटी अभी जो इन्वेस्ट कर रहे हैं वो इक्विटी में ही कर रहे हैं। मतलब ये जो investment हो रही है म्यूचुअल फंड के माध्यम से वो equity funds में हो रही है। डेट फंड्स की investment जो है वो मैक्सिमम कॉरपोरेट्स और जो रिटेल है उनका पेनिट्रेशन डेट फंड्स में थोड़ा कम है। दोस्तों म्यूचुअल फंड जो investment है ये India आया था सेबी के स्टार्ट होने के बाद। India की one of the oldest mutual fund house है यूटीआई, जिनका अपना खुद का एसेट मैनेजमेंट कंपनी भी है यूटीआई म्यूचुअल फंड नाम से। यूटीआई ने India में म्यूचुअल फंड की शुरुआत की, उसके बाद एसबीआई आया, आईसीआईसीआई आया, एचडीएफसी आया, बिरला ग्रुप आया, निपॉन कंपनी आई जो कि पहले रिलायंस म्यूचुअल फंड नाम से फेमस थी। म्यूचुअल फंड दोस्तों एक कॉमन ऑब्जेक्टिव बेस्ड investment का एक बहुत अच्छा और आसान तरीका है। आपको ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर investment में हमेशा एक जोखिम रहता है, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से हमेशा संपर्क करें कि म्यूचुअल फंड investment में हमेशा अगर आप देखेंगे तो एक उतार चढ़ाव भरा रिटर्न रहता है। कहीं ना कहीं अगर आप बात करेंगे डेट फंड्स की, तो डेट फंड्स में भी अगर आप देखेंगे तो जो रिटर्न है वो एक रेंज बाउंड होता है। कॉरपोरेट फंड्स भी होते हैं, ओवरनाइट फंड्स भी होते हैं, लिक्विड फंड्स भी होते हैं, तो हर टाइप के अलग अलग फंड्स होते हैं। और जो उनकी रिटर्न है वो starting from five to six percent ऊपर के रेंज में जो जितने फंड्स हैं, जैसे इक्विटी बेस्ड फंड्स हैं, उनके रिटर्न ज़्यादा होते हैं। अब दोस्तों आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें तो करे कैसे और म्यूचुअल फंड कितने टाइप के होते हैं। तो ये जानने के लिए आप हमारा अगला वीडियो ज़रूर देखें जिसमें हम लोग म्यूचुअल फंड में investment के टाइप डिस्कस करेंगे। आप सबका इस वीडियो से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you.